हेलो एन वेलकम दोस्तों स्वागत आप सभी के एक और न्यूव वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं आजी पूरुस की hidden और meaningful detail के बारे में साथी मैं देखेंगे एक रियल लाइफ से लिए गए पॉस्टर के references भी जो के हर किसी के घर में मिल जाते हैं और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाए है आजी पूरुस मूवी के साथ क्या क्या गलत है अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो इस वीडियो के बाद जरूर देख लेना link in the description तो चलिए सुरू करते हैं शुरुआत करते हैं तस्वीरों के references के साथ आप इस short को देखें ये short reference है इस तस्वीर का आपने इस तस्वीर को तो कहीं नहीं जरूर देखा ही होगा चलिए भड़ते हैं अगली reference के और ये काफी बढ़िया है अब आप ये वाला short देखें ये जो reference है वो इस तस्वीर के काफी खूबसूरत तरीके से फिल्माया गया है और किसी का ध्यान भी नहीं किया होगा इस चीज के उपर और उसके बद हनुमान जी का ये वाला short तो कि reference है इस तस्वीर से बहुत हत्तक मिलता जोलता है और उसके बाद आता है हनुमान जी और रान जी का एक दूसरी को हग कने वाला सिन और हनुमान जी का expression आप देख सकते हो वो जो फिल कर रहे हैं उस वक्त आँखों में आसू और दिल में खुसी लिये इनको वो सब कुछ मानते हैं आज वो उनके सामने खड़े हैं उस वक्त जो वो मैसूस कर रहे होंगे वो बया नहीं किया जा सकता उसके बाद जो है हनुमान जी और जानी की जी का मिलने वाला ये वाला सिन जो के reference है इस तस्वीर से बहुत हट तक मिलता जोलता है अब हम बात करने वाले हैं ट्रेलर के अंदर कुछ ऐसी hidden detail के बारे में जो आपने जरूर मिस कर दे होगी जैसे कि ये पत्थर वाला सिन ये पानी पे तो ते रहे हैं लेकिन क्या आपने नोटिस गया था समुदर की वेव के साथ पत्थर भी हिल रहे है और यहाँ पे तारी बनती है VFX वालों की क्योंकि इन्होंने इतनी सी छोटी detail को भी ध्यान में रखा के पत्थर जो है वो पानी पे तेर रहे है तो पानी के भावाओं के साथ वो भी थोड़े बहुत हिलेंगे और यह भंदर जो मोती दिखा रहा है वो उनके गले में से गिरी हुए मोतीयों के हार का एक मोती है जिससे रागव जी को पता चलता है कि रावाण ने जानकी जी को किस रास्ते से लेके गया है और उसके बाद हनुबमान जी की दोती उसका भी उन्होंने कलर चेंज कर दिया है जो के पहले वाइट थी अब उरेंज कर दिया है लेकिन उसके साथ साथ समूंदर के अंदर भी वेव डाली ग िंगे झाल झाल